हरियाणा के dsp surendra singh को एक टिप ऑफ मिलती है कि राज्य के नूह डिस्ट्रिक्ट के पंचगांव एरिया में दिन दहाड़े इलीगल सैंड माइनिंग चल रही है। चार महीने बाकी थे उनके रिटायरमेंट को। सनु की भी बोल सकते थे, डीएसपी का दर्जा था, किसी जूनियर को भी भेज सकते थे मामले की छानबीन करने के लिए। लेकिन sand mafia के खतरे को जानते हुए भी वो मौके पर पहुंचे और एक स्पीडिंग डंपर ट्रक को रोकने की कोशिश की। लेकिन पैसे और पावर की धुत में हमारे देश की sand mafia को अब वर्दी का भी कोई खौफ नहीं रह गया है। रिपोर्ट्स के अनुसार डंपर ट्रक ने जानबूझकर dsp surendra singh के ऊपर ट्रक चढ़ा दिया और उन्हें वहीं कुचल के मार डाला। यह सब रात के सन्नाटे में नहीं हुआ, भरी दोपहर में हुआ है। शायद कोई पुरानी रंजिश भी रही होगी। सिंह ने पहले भी illegal mining के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्रवाई की हुई है। एक सीनियर ऑफिसर की इस तरीके से हत्या देखकर सिस्टम भी कांप गई। हरियाणा पुलिस ने एक ट्वीट में कहा कि गुनहगारों को सजा तो जरूर मिलेगी। State home minister Anil Vij ने भी कहा कि चाहे जितनी पुलिस फोर्स की जरूरत होगी मुहैया कराई जाएगी, लेकिन कातिलों को बख्शा नहीं जाएगा। लेकिन इस कड़ी निंदा, घोर निंदा, लाल आंख दिखाने से यह फैक्ट बदल नहीं जाता है कि आए दिन sand mafia अपनी दहशत हमारे देश में फैला रहा है, खास करके नॉर्थ इंडिया में। 2020 में एक रिपोर्ट के अनुसार जनवरी 2019 और नवंबर 2020 के बीच में करीबन 200 लोग इलीगल सैंड माइनिंग के चलते मारे गए। ये बहुत कंजर्वेटिव आंकड़ा बता रहा हूं आपको, ये वो मौतें हैं जिनको ऑर्गेनाइजेशंस ट्रैक कर पाई हैं। जाहिर सी बात है कि इसमें illegal mining करते हुए लोग शामिल हैं, लेकिन उसके अलावा करीबन 25 फार्मर्स और विलेजर्स, कम से कम 5 रिपोर्टर्स और एक्टिविस्ट, 11 सरकारी अफसर, जी हां टारगेटेड किलिंग्स की बात कर रहा हूं, 11 सरकारी अफसर जिसमें forest guard, policeman, revenue officers और डिस्ट्रिक्ट ऑफिशियल्स शामिल हैं। अब इसमें हरियाणा के dsp surendra singh का भी नाम आप जोड़ दीजिए। हैरानी की बात नहीं है कि इन करीबन 200 मौतों से 100 के आसपास तो नॉर्थ इंडिया में ही दर्ज हुई हैं। साउथ इंडिया में मरने वालों की संख्या सबसे कम थी। लेकिन सवाल यह उठता है कि सैंड के लिए, बालू के लिए कोई रिपोर्टर, पुलिसमैन, सरकारी अफसर को क्यों मौत के घाट उतारेगा? अरे ये कोई नार्कोस थोड़े ना चल रहा है, और ना ही यहां कोई पाब्लो एस्कोबार है जो ड्रग्स का धंधा, इंटरनेशनल कार्टेल चला रहा हो, और ना यहां कोई ब्लड डायमंड है, वाइल्ड लाइफ ट्रैफिक है। तो ये मारकाट क्यों हो रहा है? देखने में भले ही ये कुछ ना हो, लेकिन हमारे घर, हमारे स्कूल, हॉस्पिटल्स, रास्ते, गाड़ी, देश का सारा कांच, agriculture, fertiliser, computer, electronic chips इसी सैंड से बनता है।
हर साल दुनिया भर में 40 से 50 बिलियन टन Sand की माइनिंग होती है, लेक के शोर से, रिवर के शोर से, बीचेस से। और जब आप दुनिया के सबसे बड़ी इकोनॉमीज में एक हो, जहां हर जगह कंस्ट्रक्शन चल रही हो, तो यही बालू सोने के भाव बिकता है। और इसके लिए रिवर Sand को बेस्ट माना जाता है, क्योंकि रेगिस्तान का जो Sand होता है वो बॉन्डिंग एलिमेंट नहीं अच्छा माना जाता है, बहुत राउंडेड होता है उसका टेक्सचर। और समुंदर का जो रेत होता है वो बहुत करोसिव माना जाता है। तो सारा का सारा Sand आता है रिवर बैंक से, और ये हमारे नदियों के लिए, हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत ज्यादा हानिकारक है। इससे एक नदी की पूरी दिशा बदल सकती है और वाटर टेबल भी गिर सकता है। अगर आप रिवर से Sand इतनी भारी मात्रा में निकालोगे तो रिवर बैंक डिस्टेबलाइज हो जाता है और आसपास फ्लडिंग की संभावना और भी बढ़ जाती है। यह हम अपने सामने होते हुए देख रहे हैं। इलीगल Sand माइनिंग को रोकने के लिए कदम तो काफी उठाए गए हैं, एटलीस्ट कागज पर। उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा है कि इलीगल Sand माइनिंग के खिलाफ काफी सख्त कदम उठाए गए हैं। दूसरे स्टेट्स में आप लार्ज स्केल माइनिंग ऑपरेशंस नहीं कर सकते हो। लेकिन सच तो यही है कि हम Sand एक्सट्रैक्शन तेजी से कर रहे हैं और नेचर को उतना टाइम भी नहीं दे पा रहे हैं कि वो Sand को रिप्लेनिश करे, कि भैया नेचर अपना काम भी कर पाए। इसके पीछे चाइना और इंडिया का ऑफकोर्स कंस्ट्रक्शन बूम बहुत बड़ा है। माने आपका और हमारा घर शायद इलीगल रेत से, इलीगल Sand माइनिंग के वजह से ही बना है। एक बार माफिया एक जगह को अगर चुन लेती है तो हजार तक लोग एक दिन, दिन रात काम करते हैं। 300 से ज्यादा ट्रक एक दिन के अंदर, 24 घंटे के अंदर अंदर लोडिंग होती है और फिर सब वहां से गायब। लेकिन यह सब संभव कैसे है? अरे यार, यहां एक ट्वीट कर दो, एक साल के लिए अंदर हो जाओगे जेल में। वहां लोग डीएसपी के ऊपर ट्रक चला देते हैं, रौंद के मार देते हैं और फिर गायब भी हो जाते हैं। यह इसलिए क्योंकि sand mafia और पुलिस और पॉलिटिशियंस के साथ साथ एकदम एक मिली भगत है। नेशनल ज्योग्राफिक में छपे एक इन्वेस्टिगेशन के अनुसार Sand का भाव मार्केट में 15,000 तक हो सकता था, लेकिन यह बढ़ के 40-50 हजार तक हो जाता है पर ट्रक, क्योंकि भाई पुलिस की रॉयल्टी में बहुत ज्यादा खर्चा हो जाता है। एनजीटी ने हाल ही में heavy machinery for sand mining पर रोक लगा दी और साथ ही साथ यह भी हिदायत दी कि रिवर क्लीनिंग ऑपरेशंस में जो Sand निकलेगा उसे आप खुले मार्केट में बेच नहीं सकते हो। एनजीटी की वजह से चलती तो वो Sand माइनिंग पूरी तरीके से ही रोकना चाहती है पूरे देश भर में, लेकिन पिछले नवंबर में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर आप फुल बैन लगा दोगे तो सरकार को एक तो मैसिव रेवेन्यू लॉस होगा और दूसरा इससे illegal mining को और ज्यादा बढ़ावा मिलेगा। दरअसल sand mafia इस चीज को अच्छी तरीके से जानती है, इसका फायदा उठाती है। ऐसा नहीं है कि सारा का सारा आ, हमारा जो इलीगल Sand माइनिंग है वो पूरी तरीके से इलीगल है। मामला सेमी लीगल और कभी-कभी क्वासाई लीगल भी होता है। माने परमिशन मिलती है थोड़ी सी माइनिंग के लिए कंडीशंस के साथ, लेकिन एक बार थोड़ा परमिशन क्या मिल गया, माइनर्स घुस के जितना हो सकते हैं माइनिंग कर देते हैं, 10 20 30 गुना ज्यादा सब कुछ खोद देते हैं। अब भाई रोकने वाला कौन है उनको? और अगर कोई भूला बिसरा ईमानदार डीएसपी आ भी जाए तो रौंद देंगे उसको ट्रक के नीचे। हमारे देश में sand mafia यह भी दर्शाती है कि सही नियम बनाना कितना जरूरी है, क्योंकि sand mafia के खिलाफ काम करने वाले एक्टिविस्ट खुद बोलते हैं कि लीगल माइनिंग के नियम इतने कठिन हैं कि लोग नियम को तोड़ना ज्यादा पसंद करते हैं। प्रिंट में छपे एक रिपोर्ट के अनुसार लीगल माइनिंग के अप्रूवल के लिए एनवायरमेंटल क्लियरेंसेस लगती हैं, जिसको आते आते एक साल लग जाता है। उसके ऊपर आपको एक डिटेल्ड माइनिंग प्लान सबमिट करना होता है, और वो भी ऐसा वैसा प्लान नहीं, एक प्लान जिसे किसी जियोलॉजी के डिग्री होल्डर वाले ने बनाया और पारित किया हो। इसके बाद भी <clears throat> लोकल खर्चा पानी उसके ऊपर देना पड़ता है। देखिए, जैसा कि होता है दारू पर रोक लगाने पर सारा का सारा धंधा अंडरग्राउंड हो जाता है, वैसा ही आज सैंड माइनिंग के साथ हो रहा है। सारा का सारा धंधा मेजॉरिटी पार्ट इलीगल हो गया है। Sand mafia के पावर का अंदाजा आप इस बात से भी लगा सकते हो कि वो राज्य सरकार और राज्य के नियमों के साथ खिलवाड़ भी कर सकता है। पंजाब में इस बार इलीगल सैंड माइनिंग एक इलेक्शन इशू भी बना, बनना भी चाहिए था। Punjab district mineral foundation rules 2018 के अनुसार किसी भी माइनर को अपनी रॉयल्टी सरकार के साथ शेयर करनी होती है, 1/3 रॉयल्टी। लेकिन जिस टाइम पे सैंड का भाव बढ़ रहा है मार्केट में, वहीं पिछले साल पंजाब सरकार ने कॉस्ट ऑफ सैंड को 9 रुपए पर क्यूबिक फीट से घटा के फाइव रुपीज फिफ्टी पैसे पर क्यूबिक फीट बना दिया। सैंड और ग्रेवल की रॉयल्टी सिक्सटी रुपीज पर टन से घटा के एटीन रुपीज ट्वेंटी फाइव पैसे पर टन कर दिया। माइनर्स के अच्छे दिन। हर 3 साल में 400 लाख टन सैंड और ग्रेवल की माइनिंग की परमिशन मिलती है पंजाब सरकार से। अब आप सोचिए कितना बड़ा लॉस ऑफ रेवेन्यू हुआ है सरकार के लिए, और माइनर्स यही माल खुले में प्रॉफिट में बेच रहे हैं मार्केट में। हर दिन करोड़ों का प्रॉफिट छाप रहे हैं ये माइनर्स, ये sand mafia. और ये बात दर्शाता है कि क्यों sand mafia को अब रोकना और भी मुश्किल हो गया है, क्यों वो सीनियर पुलिस ऑफिसर को भी रौंद देगी, क्योंकि सब माला माल हो रहे हैं, प्रॉफिट बहुत ज्यादा है जिसके लिए आप कत्ल भी कर दोगे। यह बात आपको जानकर हैरानी होगी कि पानी के बाद दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा इस्तेमाल होने वाला जो रिसोर्स है वो सैंड है। और अगर हम इसी तरीके से इसका दुरुपयोग करते रहेंगे, इसको गलत तरीके से इस्तेमाल करते रहेंगे, तो वाटर क्राइसिस के बाद अब सैंड क्राइसिस भी हमारे दरवाजे पे दस्तक देगा।
2018 के यूएन एनवायरमेंटल प्रोग्राम के अनुसार Sand का इस्तेमाल रस्तों और सीमेंट बेस्ड कंस्ट्रक्शन में होता है, लेकिन इसके बदले में Sand की जगह हम उसको रिप्लेस कर सकते हैं सॉलिड म्यूनिसिपल वेस्ट से, उसका इस्तेमाल करके। नई रिसर्च यह भी दिखाती है कि Sand के जगह आप क्रॉप रेजिड्यू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे नॉर्थ इंडिया की स्टबल बर्निंग का प्रॉब्लम का समाधान भी निकल सकता है अगर हम थोड़ी सी दिमाग लगाएं, थोड़ा सा टेक्नोलॉजी, थोड़ा सा साइंस लगाएं। और हां, टेक्नोलॉजी के साथ साथ पॉलिटिकल विल की भी काफी आवश्यकता है। लेकिन जब हमारे नेता टाइप लोग खुद ही sand mafia, sand माइनिंग में इन्वॉल्व रहेंगे, तब तक यह समाधान थोड़ा सा मुश्किल है। फिलहाल आज तो इस बात की जरूरत है कि sand mafia को हम यह ना सोचने दें कि वो reporters, activists, government officials, police officers को मार के खुला घूमेंगे। तो अगले कुछ दिनों में यह देखना होगा कि dsp surendra singh के कातिलों को पकड़ा जाता है या नहीं, उन पर कार्रवाई होती है या नहीं, उनके बॉसेस को सजा मिलती है या नहीं। अगर ऐसा नहीं होता है तो ठीक है, अगली बार दूसरा ऑफिसर रौंदा जाएगा और हम फिर से कड़ी निंदा करेंगे, लाल आंख दिखाएंगे और फिर सब चंगा सी बोलकर वही चलता रहेगा।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।